दोस्तों नमस्कार। coinswitch Kuber जो कि इंडिया की fastest growing crypto currency exchange है, जहां पर आप क्रिप्टो करेंसीज में ट्रेडिंग कर सकते हैं। इस पर आप अपना अकाउंट किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, इसका मैं बहुत ही आसान तरीका आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें इस पेज के ऊपर आ जाना है। ये coinswitch Kuber का मोबाइल एप्लीकेशन का डाउनलोड करने का पेज है। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से जाके आप डायरेक्टली इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। उसके बाद हमें यहां पर इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही जैसे आ, जैसे ही आपका मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा, एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन कर लेना है। ओपन करते ही आपके सामने ये नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर हमें हमारा मोबाइल नंबर मेंशन करके एरो के ऊपर क्लिक कर देना है, आगे प्रोसेस कर देना है। आगे प्रोसेस करते ही आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिसे हमें यहाँ पर डाल के फिर से आगे प्रोसेस कर देना है। अगेन आपको नया पेज यहाँ पर सामने दिखेगा, जहाँ पर हमें एक पिन के लिए एक पिन को जनरेट करना है, जो कि आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। पिन जनरेट करते ही आपके सामने ये नया पेज ओपन होके आ जाएगा। मतलब आपके मोबाइल नंबर के थ्रू आपका जो साइन अप का प्रोसेस था वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है। सेकंड स्टेप में हम लोग Kyc कैसे करना है ये जानेंगे। तो उसके लिए जो ये ऊपर में ऑप्शन दिख रहा है अनलॉक वॉलेट का, उसके ऊपर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने Kyc का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें हमारी Kyc तीन स्टेप्स में कंप्लीट करनी है। पहला है बेसिक verification, दूसरा है पैन कार्ड verification और तीसरा है आइडेंटिटी कार्ड verification. तो सबसे पहले हमें बेसिक verification कंप्लीट कर लेना है, तो उसके ऊपर हम लोग क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ डिटेल्स आ जाएगी, जैसे कि आपका पैन नंबर, आपका full name, date of birth और ईमेल आईडी। तो ये हमें मेंशन कर लेना है। लेकिन मेंशन करते समय एक चीज़ याद रखनी है कि पैन कार्ड में जैसा आपका नाम है एज it is हमें वही मेंशन करना है, और जो डेट ऑफ बर्थ आपका पैन पैन कार्ड में मेंशन है सेम डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डाल डालना है और डालकर यहाँ वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। वेरीफाई करते ही आपके ईमेल आईडी के ऊपर एक ओटीपी भेजी जाएगी, जिसे लेकर आपको यहां पर डाल के आगे प्रोसेस कर देना है। इतना करते ही आपका जो पहला स्टेप है बेसिक verification का वो कंप्लीट हो जाएगा। अब हमें दूसरे स्टेप में आ जाना है पैन कार्ड verification में, उसके ऊपर हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही कुछ इंस्ट्रक्शन आपके सामने आ जाएंगे, जैसे कि आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड ही कैरी करके रखना है, कोई जीरोक्स कॉपी नहीं चलेगी। इसे हम लोग नेक्स्ट कर लेंगे। नेक्स्ट करते ही आपको आपका जो मोबाइल का कैमरा है उसे अलाउ करने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पर हमें जो कैमरा है उसे इनेबल कर देना है। इनकेस अगर आपका कैमरा इनेबल नहीं हो पा रहा है तो कैमरे की सेटिंग में जाके यहाँ पर इनेबल कर देना है। इतना करते ही आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। अब हमें जो डॉक्यूमेंट है पैन कार्ड, उसका जो फ्रंट पेज है उसकी पिक लेके यहाँ पर हमें सिंपली अपलोड करना है और उसके बाद जो नीचे में ऑप्शन दे रहा है यहाँ पर सबमिट फोटो का, सबमिट फोटो के ऊपर क्लिक कर देना है। अगेन हमें पैन कार्ड की जो बैक पेज है उसकी यहाँ पर कॉपी फोटो को क्लिक कर लेना है, अपलोड कर लेना है और उसे भी यहाँ सबमिट फोटो के ऊपर क्लिक कर लेना है। इतना करते ही आपके सामने thank you का मैसेज आ जाएगा और नीचे में जो ऑप्शन दे रहा है सबमिट verification का, उसके ऊपर हमें फाइनली क्लिक कर लेना है। इतना करते ही आप लोग देख सकते हैं कि पैन कार्ड verification जो है वो अंडर प्रोसेस में चले गया है, जो कि दो से पाँच मिनट में वो भी कंफर्म हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर हमारा फाइनल स्टेप कंप्लीट कर लेना है, जो कि है आइडेंटिटी कार्ड verification. तो उसके ऊपर हम लोग क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते ही आपको सामने कुछ एक नया पेज ओपन होके आ जाएगा, जहाँ पर तीन डॉक्यूमेंट आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं verification के लिए। पहला है आधार कार्ड, दूसरा है पासपोर्ट, तीसरा है वोटर आईडी। तो हम लोग हमारे केस में यहाँ पर आधार कार्ड को के ऊपर क्लिक कर लेंगे और उसे सबमिट करके देख लेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एक इंस्ट्रक्शन आ जाएगा, जैसे कि आपको आधार कार्ड ओरिजिनल ही कैरी करना है और आपका ही कैरी करना है। हम लोग इसे नेक्स्ट कर लेंगे। नेक्स्ट करने के बाद हमारे सामने मोबाइल का कैमरा ओपन हो जाएगा, जिसके थ्रू हमें हमारे आधार कार्ड की फ्रंट पेज की फ़ोटो ले लेनी है, उसे अपलोड करना है और उसे सबमिट फ़ोटो कर देना है। अगेन उसके बाद हमें फ़ोटो लेनी है आधार कार्ड के बैक पेज की, पिक्चर लेने के बाद हमें उसे अपलोड करना है और फाइनली उसे भी सबमिट फोटो कर देना है। इतना करते ही आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन होके आ जाएगा, जहां पर टेक अ सेल्फी का ऑप्शन रहेगा। इसका मतलब आपको अपनी खुद की सेल्फी लेनी है यहाँ पर, तो टेक अ सेल्फी के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर जो ओवल दिखाई दे रहा है उसके बीच में आपका सर होना चाहिए, आपका चेहरा उस ओवल के बीच में होना चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इतना करने के बाद आपको प्रोसेस कर देना है और अपलोड फोटो के ऊपर क्लिक कर देना है। अपलोड फोटो के ऊपर क्लिक करते ही आपको सामने फिर से एक thank you का मैसेज आ जाएगा और फाइनली हमें सबमिट verification के ऊपर यहाँ पर भी क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप फिर से Kyc पेज पर पहुंच जाएंगे, जहां पर आप देख सकते हो पैन कार्ड verification हमारा कंप्लीट हो चुका है। टोटल Kyc का जो परसेंटेज है 67% कंप्लीट हो चुका है और आइडेंटिटी कार्ड verification को भी यहाँ वेरीफाई होने में दो से पाँच मिनट लगेंगे। अब हमें सिंपली बैक आ जाना है और बैक आते ही आप लोग देख सकते हैं जहां पर अनलॉक वॉलेट का ऑप्शन शो कर रहा था, वहां पर अब शो कर रहा है डिपॉजिट आईएनआर। और coinswitch Kuber की तरफ से हमको मैसेज भी आ चुका है कि आपकी Kyc जो है कंप्लीट हो चुकी है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं।
अब हम लोग फिर से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद रिकन्फर्म कर लेंगे कि एक्चुअल में हमारी जो KYC अपडेट हुई है वो हुई है या नहीं हुई है। तो हम लोग को सिंपली प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर लेना है। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करते ही जो पहला ऑप्शन शो कर रहा है यूजर verification का, उसके ऊपर हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो तीनों स्टेप्स थे KYC के वो पूरे के पूरे कंप्लीट हो चुके हैं और KYC जो 100% कंप्लीटेड शो कर रही है। इतना करने के बाद हम लोग फिर से बैक आ जाएंगे और जो लास्ट प्रोसेस है हमारे पास जो बचा हुआ बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करने का, उसे हमें फाइनली यहाँ कंप्लीट करना पड़ेगा, क्योंकि बिना बैंक डिटेल ऐड किए आप किसी भी प्रकार का कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, बाई सेल नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए सिंपली हमें बैंक डिटेल के ऊपर क्लिक कर लेना है। बैंक डिटेल के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ डिटेल्स आ जाएंगी, जैसे कि आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर मेंशन करना है, IFSC कोड आपके बैंक का मेंशन करना है और फाइनली सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपके एक ईमेल आईडी पर फिर से एक OTP भेजी जाएगी, जिसे वहां से लेकर यहाँ मेंशन करके प्रोसेस कर देना है। इतना करते ही आपके बैंक अकाउंट में वन रुपीज़ का डिपॉजिट किया जाएगा coinswitch Kuber की तरफ से, इनकेस अगर आपका जो verification है वो कंप्लीट होता है और आपको यहाँ पर मैसेज भी रिफ्लेक्ट होके आ जाएगा। देख सकते हैं आप लोग सामने, congrats you have successfully added your bank account. तो coinswitch Kuber में किस तरीके से आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, साइन अप कर सकते हैं, KYC कर सकते हैं और फाइनली आप अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं, ये सभी चीज़ों को मिला के मैंने ये वीडियो बनाया था। बहुत ही आसान प्रोसेस है, बहुत ही आसान तरीके से आप लोग इसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, तो फटाफट जाइए वहां से क्लिक कीजिए, एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और अपना अकाउंट ओपन कीजिए। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से coinswitch Kuber मोबाइल एप्लीकेशन पे आप लोग क्रिप्टो करेंसी में बाई या सेल कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you, thank you so much for watching.